आज मैं लेकर आई हूँ वेनिला cake की रेसिपी, क्योंकि चॉकलेट cake की रेसिपी तो मैंने काफ़ी सारा आप लोग के साथ शेयर की है। हमेशा की तरह ये रेसिपी बनाने के लिए आपको मैदा, चॉकलेट्स या फिर ओवन या किसी फैंसी टूल्स की ज़रूरत नहीं है। बिना व्हिपिंग क्रीम का ये cake बनेगी, लेकिन बहुत ही टेस्टी आइसिंग की रेसिपी भी मैंने शेयर किया है इसी वीडियो में। आप cake देख सकते हैं कितनी अच्छी बनी है, लेकिन इस cake को मैंने मैरी बिस्किट से बनाई है। यकीन मानिए बहुत ही टेस्टी cake बनी है। तो चलिए देर ना करते हुए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen. यहाँ पर आप देखेंगे अपने मनपसंद की स्वादिष्ट रेसिपीज़। तो देर किस बात की, इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। वीडियो देखने के बाद रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। सबसे पहले cake टिन को ग्रीस करके रेडी करेंगे। मैंने यहाँ पर आधा किलो cake के लिए जो cake टिन आता है वो लिया है। आप इस cake टिन की जगह कोई भी एल्यूमिनियम या स्टील का डब्बा ले सकते हैं। cake टिन को तेल लगाकर ग्रीस करें, फिर इसके ऊपर मैदा छिड़क सकते हैं या फिर आप बटर पेपर ले सकते हैं। घर पर बटर पेपर बनाने के लिए कोई भी सफ़ेद पेपर में बटर या तेल लगाकर आप बटर पेपर के जगह इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए cake टिन रेडी है। अब cake के बैटर के लिए मैं मैरी बिस्किट ले रही हूँ। मैरी बिस्किट की बड़ी वाली पैकेट मैंने लिया है, ये मेरे घर में अवेलेबल थी, मैंने ये ले लिया है। आप छोटी पैकेट ले या बड़ी पैकेट, इसमें से हमें तीस बिस्किट यूज़ करना है। तो देखिए मैं इसमें से तीस बिस्किट गिन कर निकाल देती हूँ, बाकी बिस्किट्स को मैं बचा रही हूँ, साइड में रख देते हैं इसे। अब ये बिस्किट्स को हम हाथ से तोड़कर मिक्सचर जार में डाल देंगे। बिस्किट्स को हमें ग्राइंड कर कर इसका फाइन सा पाउडर बना लेनी है। यहाँ पर देखिए बिस्किट का पाउडर बनकर तैयार है। इसे मैंने एक बोल में ले लिया है। अब इसमें दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डालेंगे, क्योंकि मैरी बिस्किट थोड़ी सी कम मीठा होता है तो चीनी ज़रूर डालें। इसी के साथ एक चौथाई कप तेल डालेंगे। तेल में कोई हार्श फ्लेवर नहीं होनी चाहिए। एक छोटी चम्मच वेनिला एसेंस में डाल रही हूँ। अगर आपके पास वेनिला एसेंस नहीं है तो आप एक बड़ा चम्मच कस्टर्ड पाउडर इसमें डाल सकते हैं। फिर वहाँ पे थोड़ा सा कलर में चेंजेस आएगा, लेकिन फ्लेवर वही आ जाएगी वनीला वाली। एक कप मैंने दूध लिया है। दूध गर्म या ठंडा नहीं होनी चाहिए, रूम टेम्परेचर वाला दूध ले। एक कप पूरा दूध मैंने इसमें ऐड कर लिया है। अभी इसमें थोड़ा सा और दूध ऐड करना है। देखिए बैटर जो है काफ़ी थिक है। मेरे बिस्किट को घुलने में थोड़ा सा समय लगता है, तो दो से तीन मिनट के लिए या तो इसे इस तरीके से फेंट लीजिए या फिर पूरा मिक्सचर को आप मिक्सचर जार में डालकर ग्राइंड कर लीजिए, तो इस तरीके से स्मूथ हो जाएगा। अब इसमें डाल रही हूँ इनो फ्रूट सॉल्ट, एक छोटी वाली पैकेट मैंने ग्रीन वाली ली है। आपके पास अगर ब्लू वाली पैकेट हो तो आप ब्लू वाली लीजिए। थोड़ा सा दूध डालेंगे ताकि इनो एक्टिवेट हो जाए और अच्छे से मिला लेंगे। इनो डालने के बाद बैटर को ज़्यादा देर बाहर ना रखें, इसे तुरंत ही cake टिन में हम ट्रांसफ़र करेंगे।
और इस cake को बेक करने के लिए मैंने साइड में कढ़ाई गरम कर ली है। आप चाहे तो कुकर या कोई भी भगोना ले सकते हैं। बस ध्यान रखें कि जो भी बर्तन ले रहे हो वो हैवी तले वाली होनी चाहिए। 10 मिनट के लिए बर्तन को अच्छे से गर्म होने दे। आप अगर ओवन में बेक करना चाहते तो टोस्ट मोड पे 200 डिग्री सेल्सियस पे ओवन को प्रीहीट कर ले 10 मिनट के लिए। 180 डिग्री सेल्सियस पे बेक मोड पे 30 मिनट के लिए cake को बेक करें। यहाँ पर देखिए कढ़ाई गर्म है, अंदर एक मैंने वायर रैक रखा है। cake टिन को अंदर रख देंगे, सेंटर में करेंगे, ढक्कन बंद करके इसकी होल को कवर करेंगे और ये cake को 20 मिनट के लिए लो फ्लेम पे बेक करेंगे। 20 मिनट के बाद एक बार चेक करेंगे, अगर cake bake नहीं हुआ हो तो 10 मिनट और बेक कर लेंगे। अब यहाँ पर मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखा रही हूँ, cake किस तरीके से फूल रहा है, आप देखिए। ये cake जो है ना बहुत ही अच्छा फूला था और बहुत ही सॉफ्ट बना था। 30 मिनट हो चुका है, चलिए cake को चेक करते हैं। देखिए टूथपिक क्लीन आ रहा है, यानी कि cake रेडी है। बहुत ही सावधानी से cake टिन को बाहर निकालेंगे और अच्छे से इसे रूम टेम्परेचर में ठंडा होने देंगे। तब तक हम फ्रॉस्टिंग बना लेते हैं। एक पैन में लेंगे भर भर के दो बड़े चम्मच बटर। फ्लेम को एकदम लो पे रखेंगे। लो फ्लेम पे ही हमें ये पूरा प्रोसेस करना है। अब हम इसमें वन थर्ड कप और एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। किसी भी दुकान में आपको इजीली मिल जाएगा। और इसे मिलाएंगे। बटर और मिल्क पाउडर एक साथ अच्छे से मिल जानी चाहिए। आप अगर आंच को तेज़ कर लेंगे तो बटर जल जाएगा, ये घी बन जाएगी तो जला हुआ स्मेल आएगा। ध्यान रखें फ्लेम को लो पे ही रखना है। जब इस तरीके से मिक्स हो जाए तब इसमें दो बड़े चम्मच दूध डालेंगे। दूध डालने के बाद इसे हमें लगातार मिक्स करना है जब तक इसका एक सही टेक्सचर नहीं आ जाती है। इसकी टेक्सचर कैसी होनी चाहिए, जैसे आप वाइट चॉकलेट को मेल्ट करते तो आपको कैसी टेक्सचर मिलती है, बिल्कुल वैसे ही चाहिए। एक्चुअली बताऊं तो मैं वाइट चॉकलेट की जगह ये यूज़ कर रही हूँ क्योंकि वाइट चॉकलेट सबके पास नहीं होता है। आपके पास अगर है तो आप वाइट चॉकलेट को मेल्ट करके ले सकते हैं। अगर आपको नहीं पता हो तो बता दूँ, वाइट चॉकलेट में भी चॉकलेट नहीं होता है, उसमें होता है मिल्क पाउडर और कोको बटर। बस हम इसमें मिल्क पाउडर और अमूल बटर ले रहे हैं। तो देखिए इसकी टेक्सचर सही है। अभी मैं इसको दो बोल में निकाल रही हूँ। एक बोल में मैंने थोड़ा सा लिया है, दूसरे बोल को मैं भर कर ले रही हूँ। जो ज़्यादा वाला क्रीम है इसे हम फ्रीज़ में रख देंगे और जो कम निकाला है मैंने इसे बाहर रखूँगी। फ्रीज में हमें 10 से 15 मिनट के लिए रखना है जब तक ये अच्छे से जम ना जाए। तब तक हम cake को अनमोल्ड कर लेते हैं, देख लेते हैं cake कैसी बनी है। देखिए cake कितनी सॉफ्ट और स्पंजी बनी है, एकदम रुई जैसी सॉफ्ट cake बनकर तैयार हुआ है। 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़र में रखने के बाद ये फ्रॉस्टिंग को मैंने अभी बाहर निकाला, इसे एक बोल में लेंगे। एक थाली में नीचे मैंने काफ़ी सारा बर्फ़ लेकर बर्फ़ का बेड बनाया ताकि जो ये क्रीम है अच्छे से फ्लफ़ी हो हो सके। अब इसे मैं इलेक्ट्रिक बीटर से विप कर रही हूँ, आप हैंड विस्कर से भी कर सकते हैं। आज मेरे पास समय कम है तो मैं इलेक्ट्रिक बीटर का यूज़ कर रही हूँ, हैंड विस्कर से थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है।
अब इसे हम तब तक फेंटेंगे जब तक इस, इसका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए, क्योंकि इसमें बटर है तो ये फ्लफ़ी हो जाएगी। जैसे बटर क्रीम फ्लफ़ी होती है बिल्कुल वैसे फ्लफ़ी हो जाएगी और इसमें से आपको बिल्कुल वाइट चॉकलेट वाली टेस्ट आएगी। देखिए धीरे धीरे इसकी कंसिस्टेंसी जो है गाढ़ा होता जा रहा है और कलर भी धीरे धीरे लाइट हो रहा है। हाई स्पीड पे मैं इसे फेंट रही हूँ। अभी देखिए इसका कलर काफ़ी लाइट हो चुका है और थोड़ी सी ये गाढ़ी भी हो चुकी है। अब इसमें दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लावर डालेंगे जिससे कि इसकी कंसिस्टेंसी को थिक करने में मदद होगा और ये व्हिपिंग क्रीम वाली कंसिस्टेंसी में आएगी। अगर इस बीच आपकी क्रीम थिक नहीं हो रही है तो इसे फ्रीज़र में पाँच मिनट के लिए रखिए, फिर निकाल कर इसे फेंटिए। चाहे तो आप इसमें दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डाल सकते हैं, क्योंकि मैंने इसमें मिल्क पाउडर लिया था तो मिल्क पाउडर काफ़ी मीठा होता है, इसीलिए मैं इसमें चीनी नहीं डाल रही हूँ। आप थोड़ा मीठा खाने वालों में से है तो दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डालिए। देखिए क्रीम में पिक वाली कंसिस्टेंसी आ चुकी है, क्रीम रेडी है। चलिए cake को गार्निश करने के लिए cake को लेयर में कट करते हैं। मैं इस cake को तीन लेयर में कट कर रही हूँ क्योंकि cake की हाइट काफ़ी अच्छी है। आप जो भी साइज़ के cake बनाते हो, आप दो लेयर में कट करना है, तीन लेयर में कट करना है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं एक थ्रेड के मदद से इसे कट कर रही हूँ। आपने अगर मेरी पिछली वीडियो देखा होगा तो मैं हमेशा थ्रेड के मदद से cake की लेयर कट करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए cake कितनी जालीदार और सॉफ्ट बनी है, बहुत ही अच्छा cake बना है। तो चलिए इसे गार्निश करना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर टर्निंग टेबल लिया है और एक केक बोर्ड लिया है। इसमें मैं थोड़ा सा क्रीम लगा रही हूँ। टर्निंग टेबल और ये केक बोर्ड ये सब घर पर कैसे आप जुगाड़ कर सकते हैं, मैं पिछले वीडियोस में शेयर किया है आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगी, आप वहाँ से चेक कर ले। इसमें हम शुगर सिरप अप्लाई करेंगे, फिर क्रीम लगाएंगे। शुगर सिरप आपको कैसे बनानी है बता दूँ। दो बड़े चम्मच चीनी, दो बड़े चम्मच पानी को उबाल ले या फिर दो बड़े चम्मच पानी में दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी डालकर मिला ले, शुगर सिरप आपकी रेडी हो जाएगी। तो एक लेयर cake, फिर शुगर सिरप, फिर क्रीम, फिर दूसरी लेयर cake, फिर शुगर सिरप, फिर क्रीम। ये प्रोसेस को हमें रिपीट करना जब तक हमारी cake लेयर ख़त्म नहीं हो जाती। और जो ऊपर की लेयर cake है उस उसमें भी शुगर सिरप लगाकर क्रीम लगाएंगे। फिर अब की बार हम पूरा cake को क्रीम से कवर कर लेंगे। यहाँ पर मैं पैलेट नाइफ़ यूज़ कर रही हूँ। आपके पास अगर पैलेट नाइफ़ नहीं है तो आप बड़ी वाली चाकू या बटर नाइफ़ का भी यूज़ कर सकते हैं। पिछले वीडियोस में मैंने बड़ी वाली चाकू को यूज़ करके cake को अच्छे से गार्निशिंग करके आपको दिखाया है। उन वीडियोस को अगर नहीं देखा है तो ज़रूर देख ले। बहुत अच्छी अच्छी cake की रेसिपी और ईजी cake की रेसिपी मेरी चैनल में आपको मिल जाएगी। चाहे तो आप प्लेलिस्ट चेक कर ले, वहाँ पर cake recipes करके आपको पूरा वीडियो, बहुत सारे वीडियोस मिल जाएगी।
देखिए यहाँ पर मैं क्रम कोटिंग कर रही हूँ, यानी कि जो क्रीम बची हुई है साइड में लगी हुई है उसी को अच्छे से अप्लाई करेंगे। फिर हम क्रीम लेकर के पूरा cake में अच्छे से लगाएंगे। जितना क्रीम है उसी में से हमें एडजस्ट करना है, तो थोड़ा सा हम क्रीम बचा लेंगे ताकि, अ, ऊपर फ्लावर्स बनाने के लिए हमें बाद में चाहिए होगा। और उसी में से एडजस्ट करते हुए हम cake को अच्छे से सजा लेंगे। इस बीच अगर क्रीम पिघल रही हो तो cake को थोड़ी देर के लिए फ्रिज में रख दे। अभी भी मैं फ्रिज में ही रखने जा रही हूँ। दस मिनट के बाद cake को मैंने निकाला है। आप देखिए यहाँ पर मैंने स्क्रैपर घर पे बनाकर रेडी किया था। एक डब्बे के ढक्कन को कट करके मैंने इस तरीके से स्क्रैपर रेडी किया था। आप बाहर से स्क्रैपर ले सकते हैं या फिर आपके पास अगर एक्सपायर्ड वाला डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड है तो उसे भी यूज़ कर सकते हैं। स्क्रैपर से cake बहुत ही ईजीली आप गार्निश कर सकेंगे। देखिए बहुत ही अच्छी फिनिशिंग लुक आती है इससे। और cake के जो बोर्ड है इसके साइड को अच्छे से टिश्यू पेपर से पोंछ ले। अब जो बाकी बची हुई क्रीम थी इसे मैंने एक पाइपिंग बैग में डाल कर लिया है। और ये वाली नोज़ल जो मैंने यूज़ किया है इसे घर पर कैसे बनानी है वो भी मैंने पिछली वीडियो में बताया है। उन वीडियोस को ज़रूर चेक करें। डिस्क्रिप्शन में आपको काफ़ी सारे वीडियो मिलेगी, आप डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक कर लें। मैंने इस तरीके से फ्लावर्स बनाया है। आपकी मर्ज़ी के अनुसार आप cake को गार्निश कर सकते हैं, आपको जैसे पसंद हो। अब जो हमने आ, मिल्क वाली फ्रॉस्टिंग को बचाया था उसी को मैंने कोन में भर कर ले लिया है। अगर वो फ्रॉस्टिंग थोड़ी सी थिक हो गई हो तो उसमें थोड़ी सी दूध डालकर कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर ले आप। देखिए इसे मैं साइड में डाल रही हूँ। जो ये ड्रॉप्स साइड में गिरता है ना, ये बहुत ही अच्छा लुक देता है cake में। यहाँ पर देखिए थोड़ी सी और हमारी फ्रॉस्टिंग बची हुई है, या फिर कह सकते हैं home made melted white chocolate हमारी बची हुई है। इसे हम cake के मिडिल में डालकर थोड़ा सा cake को हिलाएंगे ताकि ये लेवल अप हो जाए। अब यहाँ पर क्रीम भी थोड़ी सी बची हुई है तो cake के बेस में मैं इस तरीके से फ्लावर्स बना रही हूँ। और मेरे पास थोड़ी सी स्टार वाली स्प्रिंकल्स थी तो मैं ये डाल रही हूँ। आप स्प्रिंकल्स डाल सकते हैं, टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं, या फिर चेरी है तो चेरी से गार्निश कर सकते हैं, या फिर कैडबरी शॉर्ट्स जो आती है पाँच रुपये वाली पैकेट, उससे भी cake को गार्निश कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास थोड़ी सी चेरीज भी थे तो मैंने चेरीज रख दिए हैं ऊपर। तो यहाँ पर हमारी cake बनकर तैयार है, जो कि हमने मैरी बिस्किट और मिल्क पाउडर से बनाया है। इसमें से आपको बिल्कुल वाइट चॉकलेट वाली टेस्ट आएगी फ्रॉस्टिंग में से। और जो cake है वो वेनिला फ्लेवर की बनी है, बहुत ही टेस्टी cake बनी थी दोस्तों, और बहुत ही सॉफ्ट और स्पंजी है। काट रही हूँ तो आपको पता चल ही रहा होगा। बहुत ही अच्छी cake बनी, तो आप इसे ट्राई करें। रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल में नहीं आया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.